साथियों नमस्कार, मैं mahesh chander kaushik एक बार फिर से अपने YouTube channel पर आप सभी का स्वागत करता हूं। HDFC bank का 1 अक्टूबर 2021 का शेयर प्राइस 1582.70 था, यानी 1582 रुपये 70 पैसे था। और लगभग एक साल बाद उसी HDFC bank का 21 अक्टूबर 2022 का प्राइस 1438.60 हो गया, यानी घट गया, ये 1438 रुपये 60 पैसे हो गया। किसी ने यदि 1 अक्टूबर 2021 को HDFC bank के शेयर लिए होते और आज तक होल्ड रखे होते तो उसको प्रति शेयर 144 रुपये 10 पैसे का लॉस होता, यानी परसेंटेज में गिने तो -9.10% का माइनस में रिटर्न उसने HDFC bank ने एक साल में दिया है, -9.10% का। परंतु आज जो मैं आपको इस वीडियो में नोशनल बाइंग से रियल बाइंग की विधि बताने वाला हूं, उसके अंदर आप देखेंगे कि एक साल के अंदर इसी HDFC bank से हमने +19.82% का रिटर्न कमाया है। तो आप पूरा वीडियो बगैर स्किप किए देखना, जुड़े रहना मेरे साथ। और इस HDFC bank का चयन कैसे किया, अब आप कहेंगे HDFC bank तो आपने ऐसे ही रैंडमली चयन कर लिया होगा या HDFC bank में हो गया बाकी में नहीं होगा। तो HDFC bank का चयन मैंने ऐसे कोई तुक्का मारने की विधि से नहीं किया है, मैंने इसके लिए बाकायदा मेरे चैनल पे पोल करवाया है।
और आप देख सकते हैं कि चैनल पर कराए गए इस पोल के अंदर 4600 लोगों ने मतदान किया मेरे चैनल पर, और 4600 लोगों के मतदान में HDFC bank को 34% लोगों ने मतदान करके चूज़ किया है। तो ये शेयर आप लोगों ने खुद चूज़ करके बताया कि मैं अपनी विधि को इस शेयर पे टेस्ट करके आप लोगों को दिखाऊं।
तो इस पोल में मैंने लिखा था कि मैं एक ऐसी विधि का आविष्कार कर रहा हूं जिसमें VWAP और वॉल्यूम के आधार पर नियमित मासिक आय कैसे प्राप्त की जाए। तो VWAP का अर्थ क्या होता है? Volume based average price. Volume based average price यानी उस दिन जितने भी शेयरों का वॉल्यूम हुआ है, जितनी भी ट्रेडिंग हुई है, उन सब का एवरेज प्राइस क्या है वॉल्यूम के आधार पर देंगे। यानी जितने की उस शेयर के अंदर टर्नओवर हुई है उसमें उसको जब वॉल्यूम से डिवाइड करेंगे तब वॉल्यूम बेस्ड एवरेज प्राइस निकल के आता है। तो यदि हम VWAP और वॉल्यूम दोनों का प्रयोग करेंगे तो ये न्याय संगत नहीं होगा, तर्क संगत नहीं होगा, क्योंकि VWAP में वॉल्यूम शामिल ही होता है, वॉल्यूम बेस्ड एवरेज प्राइस है। देखो तो बात आप ध्यान रखना कि हम इस मेथड में ओनली VWAP का प्रयोग करेंगे, वॉल्यूम का प्रयोग नहीं करेंगे, क्योंकि VWAP volume के आधार पर ही निकल के आता है। टर्नओवर को जब वॉल्यूम से डिवाइड करते हैं तभी VWAP निकल के आता है। यानी जितना ज़्यादा वॉल्यूम होगा उतना ज़्यादा VWAP उस दिन की उस शेयर की फेयर वैल्यू को इंडिकेट करता है। देखो आप याद रखना, शेयर की फेयर वैल्यू को इंडिकेट नहीं करता है, उस ट्रेडिंग दिन की शेयर की फेयर वैल्यू को इंडिकेट करता है कि मान लो शेयर में 5000 करोड़ की जो टर्नओवर हुई तो वॉल्यूम के आधार पर प्रति शेयर जो VWAP price निकल के आया, जो एवरेज प्राइस निकल के आया, वॉल्यूम के आधार पर निकल के आया कि भी ठीक है उस दिन के लिए ये फेयर वैल्यू लोगों ने मानी थी इसलिए 5000 करोड़ की टर्नओवर हुई थी। इस पर जो है बाइंग और सेलिंग दोनों साइड में सौदे हुए थे, तो उस दिन की फेयर वैल्यू को वो इंडिकेट करता है। VWAP में वॉल्यूम साथ में शामिल है। अब आप दो प्रश्न करेंगे, मुझे पता है। एक प्रश्न तो आप ये करेंगे कि VWAP कहाँ से मिलेगा, ये जो वॉल्यूम बेस्ड एवरेज प्राइस है ये हमें कहाँ पर मिलेगा, कहाँ से मिलेगा। और दूसरा प्रश्न आप ये करेंगे कि मैंने तो इसको HDFC bank में शेयर करके बताया है आपको, इस वीडियो के अंदर मैं जो प्रैक्टिकल चेक करूंगा वो HDFC bank में चेक करके बताऊंगा, लेकिन आप यदि रिलायंस में चेक करना चाहें, आप ICICI bank में चेक करना चाहें, आप दूसरे किसी शेयर में चेक करना चाहें इस विधि को, तो आपको हिस्टोरिकल प्राइस डाटा कहाँ से मिलेंगे। जैसे मैंने आज के इस वीडियो में HDFC bank के हिस्टोरिकल प्राइस डाटा का प्रयोग किया है, तो आप रिलायंस आदि में चेक करना चाहें तो आपको इनके हिस्टोरिकल डाटा कहाँ से मिलेंगे, तो वो मैं आपको दिखा देता
इसके लिए जब आप NSE की वेबसाइट पे जाएंगे और HDFC bank या किसी भी शेयर का पेज इस प्रकार से चूज करके खोल लेंगे तो उस पेज के अंदर आप देखो यहाँ पर आपको ओपन, हाई, लो, क्लोज के बाद VWAP लिखा हुआ मिल जाता है और ये पूरे दिन साथ साथ चलता है ट्रेडिंग के दौरान। यदि आपको 3 बजे कोई शेयर खरीदना है, 3 बजे आप उस शेयर की VWAP देखना चाहते हैं तो उस दिन की VWAP आपको यहाँ पे अपडेट होती रहेगी, साथ साथ आपको अपडेट होते हुए दिखाई देगी जैसे जैसे ट्रेडिंग चलेगी। और जब आप हिस्टोरिकल डाटा पे क्लिक करेंगे तो यहाँ भी देखो हिस्टोरिकल VWAP आपको हिस्टोरिकल डाटा के अंदर यहाँ दिखाई दे जाएगी। और आपको डाटा डाउनलोड करने के लिए सिंपली यहाँ से डेट चूज़ करनी है। आप 1 सितंबर से मान लो डाटा डाउनलोड करना चाहते हैं 23 अक्टूबर के, तो यहाँ पर डेट चूज़ करके आप जब फिल्टर बटन पर क्लिक कर देंगे तो फिर ये डाउनलोड CSV का लिखा, तो इसमें आप क्लिक करेंगे तो आपकी एक्सेल फाइल में डाटा भी आप इसको डाउनलोड करके खुद बैक टेस्ट करके भी देख सकते हैं।
हूँ। अब बात आती है इस विधि के लिए हम शेयर कैसे सिलेक्ट करेंगे। तो देखो, शेयर सिलेक्ट करने की इस विधि में दो शर्तें होगी। पहली शर्त तो ये होगी कि हाईएस्ट मार्केट कैप वाले टॉप 10 शेयरों में से हम शेयर सिलेक्ट करेंगे, यानी उसकी जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है कंपनी का वो हाईएस्ट होना चाहिए और टॉप 10 कंपनियों में शामिल होना चाहिए। आपको पता है अभी फिलहाल इंडिया के मार्केट में रिलायंस की मार्केट कैप सबसे ज़्यादा है, TCS दूसरे नंबर पे है और HDFC bank जिसका हम एग्जाम्पल लेंगे इस वीडियो में वो तीसरे नंबर पे है। तो पहली शर्त है कि हाईएस्ट मार्केट कैप वाले टॉप 10 शेयरों में होना चाहिए। दूसरी शर्त है वो F&O के अंदर ट्रेड करना चाहिए। ये विधि हमारी F&O पे आधारित नहीं है, ये कैश मार्केट की विधि बताऊंगा मैं आपको। कैश सेगमेंट में हम काम करेंगे। आप चाहें तो इसको मार्जिन सेगमेंट में भी यूज कर सकते हैं। MTF bye का मेरा अलग से वीडियो बना, वो देख सकते हैं। इसको आप मार्जिन या कैश में यूज करेंगे, लेकिन F&O के अंदर वो शेयर होना चाहिए, F&O के अंदर होना चाहिए, क्योंकि हम इसमें जो भी मंथ का चयन करेंगे, इसमें मंथ का चयन करना पड़ेगा। वो मंथ क्या होगा, F&O के अनुसार ट्रेडिंग मंथ होगा, यानी F&O की एक्सपायरी से एक्सपायरी तक का वो मंथ हमें सिलेक्ट करना है। तो हाईएस्ट मार्केट कैप वाली टॉप 10 कंपनी आप कहां से सिलेक्ट कर सकते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूं।
इसके लिए आपको गूगल में सिंपली टाइप करना है top companies by market cap in India और ये BSE का पेज आ जाएगा आपके सामने, top 100 stocks by market capitalisation. इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये आपको इस तरह से मार्केट कैप वाली कंपनियां खुल जाएगी। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की मार्केट कैप सबसे ज़्यादा है, यहाँ क्लोज प्राइस लिखा है और आज की मार्केट कैप लिखी है। TCS है, फिर HDFC bank limited जो हमने चूज़ किया तीसरे नंबर की सबसे ज़्यादा मार्केट कैप बड़ा शेयर है। फिर ICICI bank से लेकर के ITC तक आप देखेंगे 10 कंपनी आपकी पूरी हो जाएगी सबसे ज़्यादा मार्केट कैप वाली। तो इन 10 कंपनियों में से आपको चूज़ करना है और इनमें से भी वो कंपनी होनी चाहिए जो F&O में ट्रेड करती हुई होनी चाहिए।
हमारी इस विधि का नाम है notional buying to real buying. इसको शॉर्टकट में आप NBRB कहेंगे, notional buying to real buying इस विधि का नाम है। तो इसमें क्या होगा कि पहले हम शेयर को काल्पनिक रूप से खरीदेंगे और एक सर्टेन कंडीशन के बाद उस यदि को काल्पनिक खरीदारी हमारी सर्टेन कंडीशन को फुलफिल करती है तो हम उसको रियल बाइंग में कन्वर्ट करते हैं। ये इस विधि का कमाल है, बहुत कमाल की विधि है। देखिए मैंने बहुत मेहनत करके ढूंढी है इसको। तो नोशनल बाइंग आप टू रियल बाइंग विधि में हम क्या करेंगे, एक तो आपको ये ध्यान रखना है कि इसके अंदर मंथ के लास्ट गुरुवार को फ्यूचर एंड ऑप्शन की एक्सपायरी होती है। हमेशा ध्यान रखें, मंथ के लास्ट जो मंथ का थर्सडे है उस मंथ के लास्ट थर्सडे को फ्यूचर एंड ऑप्शन की एक्सपायरी होती है, उसके अगले दिन नई सीरीज चालू होती है। तो नई सीरीज से हमें नोशनल बाइंग प्रारंभ करनी है। जिस दिन फ्यूचर एंड ऑप्शन की नई सीरीज चालू हो उस दिन हम नोशनल बाइंग करते हैं, सिर्फ कागजों में बाइंग करेंगे। एक एक्सेल शीट बनाओ, उस एक्सेल शीट के अंदर हम बाइंग करेंगे। और बाइंग कैसे करनी है, नई सीरीज के पहले दिन, महीने का आखिरी गुरुवार बीत गया उसके अगले दिन से नई सीरीज का तो पहला दिन है, हम ये मानेंगे उस दिन का जो VWAP है, उस दिन का जो वॉल्यूम बेस्ड एवरेज प्राइस है, उस दिन जितनी भी ट्रेडिंग हुई उनका जो एवरेज प्राइस आया, उस दिन के लिए जो शेयर की फेयर वैल्यू निकल के आई उस पर हम मानेंगे हमने भी उस पर एक शेयर बाइंग किया था, हमने भी उस पर एक शेयर बाइंग किया था। मैथमेटिक्स में बचपन में पढ़ते थे ना, मास्टर साहब पढ़ाते माना की, तो माना की है कि इसको कल्पना करनी है, कल्पना कीजिए कि हमने उस दिन उस पर एक शेयर बाइंग किया था। अगले दिन फिर हम देखेंगे दूसरे दिन, उस दिन की VWAP पे भी मान लो कल्पना कर ली कि हमने एक शेयर और बाइंग कर लिया, अब हमारे पास दो शेयर हो गए। तीसरे दिन हमारे पास तीन शेयर हो गए। इस तरह से हम उनकी एक एवरेज प्राइस भी निकालते चलेंगे और देखते रहेंगे कि पर डे हमने यदि इस प्रकार से नोशनल रूप से खरीदा होता तो हमें कितना परसेंट प्रॉफिट लॉस अभी चल रहा होता। देखो मैं रियल एक्सेल शीट में दिखा देता हूँ इसको, इस प्रकार से देखेंगे हम।
जैसे इसके लिए मैंने HDFC bank के हिस्टोरिकली डाटा डाउनलोड कर लिए हैं और इसके अंदर मैंने क्लोज प्राइस और VWAP को छोड़ करके बाकी सारे कॉलम डिलीट कर दिए हैं, क्योंकि इनकी हमें ज़रूरत नहीं है, हमें VWAP की ही मेन ज़रूरत है। और 30 सितंबर 2021 को सितंबर महीने में 30 तारीख को गुरुवार था और 30 तारीख को फ्यूचर एंड ऑप्शन की एक्सपायरी हुई थी, तो 1 अक्टूबर 2021 से ही नई सीरीज शुरू हुई थी। तो हमें कुछ नहीं करना है, 1 अक्टूबर 2021 को कोई शेयर खरीदना बेचना नहीं है। सिंपली जब मार्केट बंद हो गया उसके बाद इसकी जो VWAP थी ये आपने देखा था हिस्टोरिकल डाटा में भी आ गई थी 1577 रुपये 48 पैसे। इस प्राइस पे हमने मान लिया कि हमने नोशनल रूप से एक शेयर को खरीदा है, ये नोशनल बाय प्राइस लिखा है कि इसको काल्पनिक रूप से एक शेयर को खरीद लिया। तो हमारे पास अब कुल काल्पनिक शेयर कितने हो गए, एक शेयर हो गया। नोशनल इन्वेस्टमेंट हमारा ये माना हमने 1577 रुपये 48 पैसे। इसमें ब्रोकरेज को काउंट नहीं करना है, जो काल्पनिक खरीदारी है कोई ब्रोकरेज लगेगा ही नहीं आपका। और एवरेज प्राइस क्या हो गया ये 1577 रुपये 48 पैसे। फार्मूला दे दिया सिंपली, इसमें ये एक शेयर है तो एक का भाग देंगे, दो शेयर है तो नोशनल इन्वेस्टमेंट में दो का भाग देंगे। और अब इसकी क्लोज प्राइस पे हमने वैल्यू निकाली कि देखो ये तो VWAP है, उस दिन के औसत प्राइस पे हमने खरीदा होता वॉल्यूम बेस्ड एवरेज प्राइस पे खरीदा होता तो हमें 1577 रुपये 48 पैसे का पड़ता, परंतु क्लोज होते होते ये 1582 रुपये 70 पैसे हो गया। तो सिंपली हमें इसके अंदर प्रॉफिट लॉस चेक करना है कि कितना परसेंट हमें प्रॉफिट लॉस हुआ। इस प्रकार की हमें एक एक्सेल सीट बनाए हुए चलनी है। आप एक शेयर में काम करते हैं तो एक शेयर की एक्सेल सीट बनाए, 10 शेयरों में काम करते हैं तो 10 शेयर की एक्सेल सीट बनाए। तो इस प्रकार से हमें सिंपली इसमें नोशनल प्रॉफिट लॉस निकालते हुए चलना है। जैसे यहाँ देखो ये नोशनल रूप से 4% के प्रॉफिट में आ गया था।
तब आपको रियल बाइंग कब करनी है? तो रियल बाइंग कैसे करेंगे आप कि आप उस दिन की सीरीज की एक एक्सेल शीट बनाते हुए आ रहे थे, आप ये मान के चल रहे थे सीरीज में पर डे हमने एक एक शेयर उसकी VWAP के आधार पे खरीदा है, उस दिन की जो वॉल्यूम बेस्ड एवरेज प्राइस हुआ उसके आधार पे खरीदा है। तो ये आप एक नोशनल बाइंग की बनाते हुए आ रहे थे। तो रियल बाइंग आपको नोशनल बाइंग से 3% गिर जाए तब करनी है, 3% से ज़्यादा यदि शेयर का प्राइस नोशनल बाइंग से नीचे आ जाए तब करनी है। और आपको पूरे दिन मार्केट को ट्रैक करने की जरूरत नहीं है, पूरे दिन सीट को ट्रैक करने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ आखिरी आधे घंटे में अपनी एक्सेल सीट को खोल के देखना है। लास्ट जब आधा घंटा है उस समय आप अपनी एक्सेल सीट को खोल के देखिए। उस समय खोलने के बाद आप उस दिन का vwap, उस दिन का जो vwap है वो NSE की वेबसाइट पे निकालना मैंने इस वीडियो में बता रखा है। निकाल करके उस दिन का vwap भर दीजिए उसका, क्योंकि 2:50 से 3:20 के तक जो vwap हो जाएगा, वॉल्यूम बेस्ड एवरेज प्राइस आ जाएगा, वो लगभग उस दिन का वही होगा। पक्का तो आप बाद में मार्केट में बंद होने के बाद में आपको पक्का फीड करना है, उस दिन हमें खरीदना है या नहीं खरीदना ये निर्णय कैसे करें, तो उस दिन का vwap तो भरना पड़ेगा ना। उस दिन का vwap आप आखिरी आधे घंटे में जो भी vwap चल रहा हो NSE की साइट से देख करके उसको अपनी एक्सेल सीट के अंदर फीड कर दीजिए। और क्लोज प्राइस की समय उस समय जो भी ट्रेडिंग प्राइस चल रहा हो उसको क्लोज प्राइस की जगह फीड कर दीजिए, क्योंकि आखिरी आधे घंटे के ट्रेडिंग प्राइस का औसत ही क्लोज प्राइस होता है, तो लगभग वो क्लोज प्राइस के आसपास ही होगा। उसको एक्सेल सीट में फीड करने के बाद देखो कि क्या आपकी अब नोशनल बाइंग जो है 3% से ज़्यादा घाटे में आ गई है। यदि 3% से ज़्यादा घाटे में आई मिले तो आपको उसी समय तत्काल उसी क्षण उसको परचेज करना है। कैसे मैं आपको दिखाता हूं, देखो एक्सेल सीट में आप प्रैक्टिकल में साथ में देखते चलिए तो ही समझ में आएगा। और वीडियो का एक भी भाग स्किप मत करना, पूरा वीडियो इंपॉर्टेंट है। आप बाद में कमेंट में प्रश्न पूछेंगे तो वो बात मैंने वीडियो में बता रखी हुई, तो मैं यही कहूँगा कि वीडियो को कृपया पूरा देखें। तो आइए आपको मैं दिखा देता हूँ कि इसको किस तरह से आपको करना है।
देखो मैं आपको रियल में इस सीट में दिखाता हूँ कि 1 अक्टूबर 2021 को नई सीरीज शुरू हुई। ये नोशनल बाइंग करते करते हमने देखा यहाँ पूरे अक्टूबर महीने में कहीं भी शेयर आपका 3% से ज़्यादा लॉस में नहीं आया, उल्टा प्रॉफिट में चल रहा है। तो ये तो क्या होता है, बेचने का समय है। जब नोशनल बाइंग प्रॉफिट में चल रही है तो खरीदने का टाइम थोड़ा ही है। तो आपको पूरे महीने में तो एक बार भी खरीदारी नहीं कर पाए, तो ऐसा नहीं है। आप एक शेयर में काम थोड़ी करेंगे, आप टॉप 10 जो 10 के 10 शेयरों में काम करो तो उससे कोई ना कोई आपको शेयर उस महीने में ऐसा मिल जाएगा बीच में, जब आप 10 शेयरों में इस तरह सीट बना के चलेंगे। जैसी आपकी पूंजी है कि आपके पास पूंजी कम है तो आप 2 शेयर में काम करो, 3 में करो, 4 में करो, 1 में करो, जैसी पूंजी है तो इसमें आप नहीं खरीद सकते। लेकिन आप देखेंगे कोई बात नहीं, एक आप खरीद लेते तो क्या होता, नुकसान में ही जाते। आपने देखा था कि 9% ये तो घाटे में गया, बाद में आगे जाके खूब गिरा HDFC bank. तो बढ़िया है ना, इस विधि ने आपको बचा लिया हाई प्राइस पे खरीदने से।
और अब अगला यहाँ सीरीज खत्म हो गई 28 अक्टूबर को, जो मैंने येलो कलर में कर रखा है, 19 शेयर आपके पास नोशनल इकट्ठे हो गए थे। आपका एवरेज प्राइस 1640 रुपये चल रहा था और आपका -2.85% लॉस में आया। और ये भी आप ध्यान रखो, ये कब गणना करनी है आपको, मार्केट बंद होने के आखिरी आधे घंटे में, यानी 2:50 से 3:20 के बीच में। तो उस समय तक तो क्लोज प्राइस तो आएगा ही नहीं, आप कैसे गणना करेंगे। तो आपके एक्सेल शीट में क्लोज प्राइस की जगह उस समय जो भी लास्ट ट्रेडिंग प्राइस चल रहा हो वो भर के आपको गणना करनी है। और VWAP उस समय जो भी चल रहा हो आपको गणना करनी है। गणना उस समय भरने के लिए पर डे आपको एक बार देखना है कि ये 3% से ज़्यादा घाटे में तो नहीं है। जैसे आपने यहाँ एक्सपायरी वाले दिन यहाँ भर के देखा होता, LTP भरा होता, यहाँ उस दिन का VWAP भरा होता, तो आप देखते कि ये 3% से ज़्यादा घाटे में नहीं है। -2.85 हो सकता था, -2.90 हो सकता था। क्लोज प्राइस क्या होता है, आखिरी आधे घंटे का जो ट्रेडिंग प्राइस होता है, आखिरी आधे घंटे के जो ट्रेडिंग होती है उसका एवरेज प्राइस क्लोज प्राइस होता है। तो लगभग इसके आसपास ही आखिरी आधे घंटे में ट्रेडिंग होती है, तो आप LTP use करेंगे तो वो क्लोज प्राइस के आसपास ही आ जाएगी। और अब नई सीरीज जब आ गई, देखो ध्यान से समझना इस बात को, नई सीरीज के अंदर आपको फिर से पिछला सब भूल जाओ, 29 अक्टूबर को एक्सेल सीट बिल्कुल नई तैयार करनी है, पिछली सारी कहानी भूल जाना। और उसके अंदर आपको क्या करना है, भले ही आप यही सीट रखें, लेकिन यदि एक्सपायरी के बाद नई सीरीज शुरू हो गई तो आपको फिर से एक शेयर नोशनल रूप से बाइंग करना है। और इस एवरेज प्राइस पे 1584 रुपये 16 पैसे पे आपने बाइंग किया, सब चीज़ नई कहानी चालू हो गई। अब आपकी -0.08% लॉस में है। यानी फिर से इसी प्रकार से आपको एक एक पहले दिन एक शेयर आपने बाइंग किया, अगले दिन ये दो शेयर नहीं है, ये टोटल नोशनल शेयर है। अगले दिन फिर आपने एक बाइंग किया तो आपके कुल नोशनल शेयर दो हो गए। मैंने इस तरह फार्मूला दे रखा है, इसके अंदर ये फार्मूला दे के आपको प्राइस जोड़ रखा है कि भाई ये दो शेयर हुए तो इस 1584 रुपये 16 पैसे में ये VWAP 1594 रुपये 91 पैसे और जुड़ गई। अब आपका एवरेज प्राइस 1589 रुपये हो गया और आपकी क्लोज प्राइस पे वैल्यू जो है 0.99% प्रॉफिट में आ गई। तो इसको 3% से ज़्यादा लॉस में आने तक आपको इंतजार करना है, लॉस में आनी चाहिए, वो भी 3% से ज़्यादा आनी चाहिए। आप देखेंगे ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ा आपको। अगले महीने 22 नवंबर 2021 को जो है आपके ये नोशनल रूप से 15 शेयर आपने बाइंग कर चुके थे। आप यहाँ तक रोज़ एक एक शेयर बढ़ता जा रहा है। नोशनल रूप से आपका इन्वेस्टमेंट 23,500 रुपये 86 पैसे हो गया था और एवरेज प्राइस आपका 1566 रुपये 72 पैसे आ रहा था। क्लोज प्राइस पे आपकी वैल्यू जो ये बनी। अब उस दिन आप 3 बजे के आसपास यहाँ क्लोज प्राइस जगह LTP डाल के देखेंगे और साइट पे NSE site पे जो भी VWAP चल रहा हो वो डाल के देखेंगे। तो यदि आपका ये -3% से ज़्यादा आ जाए, यानी आपका जो लॉस आपको दिखाई दे रहा हो नोशनल बाइंग के अंदर 3% से ज़्यादा का लॉस दिखाई दे रहा हो, तो आपको समझ लो कि रियल में खरीदने का समय आ गया। उसी समय आप जो है रियल में शेयर खरीदेंगे। मैं ये मान के चल रहा हूँ हम 20,000 रुपये का इन्वेस्टमेंट करेंगे तो 20,000 में भी पूर्णांक में ये जो है 13 पॉइंट समथिंग बनते हैं, लेकिन आगे वाला पूर्णांक गिन लिया मैंने, 14 शेयर गिन लिए तो 21,224 रुपये का इन्वेस्टमेंट हुआ।
21,224 रुपये इन्वेस्टमेंट किस प्राइस पे हुआ? उस आपको 22 नवंबर का क्लोज प्राइस 1515 रुपये 35 पैसे था, तो यानी 1515 रुपये 35 पैसे के आसपास ही आपने शेयर खरीदा, आखिरी आधे घंटे में खरीद रहे हैं तो आपको क्लोज प्राइस के आसपास ही मिला। फिर भी फॉलोअर शिकायत करेंगे कि साहब आपने तो जो है क्या पता उसमें प्राइस ज़्यादा चल रहा हो, कम पे खरीद लिया। तो मैं इसका भी अगला 1 रुपया बढ़ा के खरीद रहा हूँ कि 1516 रुपये पे खरीदा हुआ दिखा रहा हूँ। यहाँ आपका 1515 है, लेकिन मैं 1516 पे खरीदा ऐसा मान के चल रहा हूँ इसको। तो ये इसका एवरेज प्राइस आ गया रियल बाइंग का। देखो ये लाल अक्षर में तो नोशनल बाइंग है और फिर ये हल्के ग्रीन अक्षर में जो है, गहरे ग्रीन अक्षर में जो दिख रही है रियल बाइंग है। तो इस दिन हमने खरीदा 22 नवंबर को, उचित समय लगा हमें कि शेयर हमारा 3% से ज़्यादा गिरा हुआ था। 14 शेयर हमने खरीदे, 21,224 रुपये का निवेश किया, एवरेज प्राइस 1516 रुपये हो गया। और इसकी भी क्लोज पे वैल्यू निकालेंगे और देखेंगे कि इसका कितना प्रॉफिट लॉस हमारा आ रहा है।
तो आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात आपको याद दिला देता हूं कि Pocket FM पर मेरी 5 पुस्तकों के ऑडियो बुक वर्जन लाइव हो चुके हैं। Pocket FM ऐप है जिसको आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उस पर मेरी पुस्तकों को ऑडियो बुक के रूप में सुन सकते हैं। अभी तक 5 पुस्तकों के audio version Pocket FM app पर आ चुके हैं, जिनका लिंक मैं आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा रहा हूं। उस लिंक से जाके आप Pocket FM पे मेरी ऑडियो बुक्स भी सुन सकते हैं। अब चलिए आगे बात करते हैं। आगे क्या होगा कि रियल बाइंग में आपको पहली रियल बाइंग तो कब की आपने, जब -3% शेयर गिर गया, उसके बाद उसी महीने में यदि -6% गिरता है तो आपको एक रियल बाइंग और करनी है। उसी महीने में यदि -9% गिरता है तो आपको एक रियल बाइंग और करनी है। -12% गिरता है तो आपको एक रियल बाइंग और करनी है। अब आप कहेंगे कि ऐसे तो बाइंग करते चलेंगे, एवरेज करते चलेंगे क्या? तो भाई देखो, महीने में एक बार ये -3% की सिचुएशन मिलना आसान बात है, ज़्यादा से ज़्यादा महीने में आपको 2 बार मिलेगी। फिर क्या होगा, हम VWAP के आधार पे हर महीने दोबारा गणना चालू करते हैं, तब तक वो फ्यूचर ऑप्शन की एक्सपायरी आ जाएगी। लगभग 20 एक तो ट्रेडिंग डेज होते ही हैं महीने में, तो उनमें भी हम प्रतिदिन का उसकी वॉल्यूम बेस्ड एवरेज प्राइस के आधार पर नोशनल बाइंग करते आ रहे हैं। उस नोशनल बाइंग से 3% गिरने की स्थिति तो आपको हर 2-3 महीने मिल जाएगी, लेकिन 6% की कभी कभी कोई महीने मिल जाएगी। और ये -9% और -12% स्थिति तो बहुत रेयर ऑफ रेयरेस्ट सिचुएशन में आपको मिलेगी। तो कैसे वो आप देख लो, मैं अभी आपको एक्सेल शीट में प्रैक्टिकल में साथ में समझाऊंगा तो ही बात पूरी समझ में आएगी। देखो चलो प्रैक्टिकल में देखते हैं।
अब एक बात यहाँ पर और ध्यान देने वाली है कि 22 नवंबर को ये 3% से ज़्यादा गिरा हुआ था एवरेज प्राइस के आधार पे, तो हमने रियल में जो बाइंग कर ली 15-16 के प्राइस पे हमने 20,000 रुपये इन्वेस्टमेंट किया, 14 से रियल बाई किए, 21,224 रुपये का लगा। 20,000 के लगभग इन्वेस्टमेंट करना है तो अगले राउंड ऑफ में हमने करके बाइंग की। अब आप देखेंगे कि 23 नवंबर को फिर से 3% गिरा हुआ तो आप कहेंगे फिर से बाइंग करें, नहीं, 3% वाली जो रेंज थी उसकी बाइंग तो हो गई, अब ये 6% से ज़्यादा गिरेगा तब रेंज की बाइंग की बात आएगी। महीने में एक बार आपको इस तरह देखना है कि अगले दिन फिर से 3% गिरा हो तो ये नहीं दोबारा बाइंग कर लो।
अब एक बार 3% वाली बाइंग तो हो गई, अब कब बाइंग होगी 6% वाली। और इसकी सबसे बड़ा फायदा है कि आगे शेयर और भी गिरता रहा तो ऐसा नहीं है कि जल्दी से 6% आ जाएगा, क्योंकि 25 नवंबर को सीरीज खत्म हो गई, सीरीज की एक्सपायरी हो गई, तो एक्सपायरी हो गई तो ये कहानी भी हमारी एक्सपायर हो गई। फिर से हमने जो नई सीरीज चालू 26 नवंबर को फिर से एक शेयर नोशनल प्राइस पे खरीदा, और अब के ये देखो प्राइस कम हो गया था, VWAP अब इसका 1497 रुपये हो गया। तो ये जो एक शेयर खरीदा इसका एवरेज प्राइस अब 1497 रुपये मान के चलेंगे। फिर से प्रॉफिट लॉस की गणना होगी तो अब ये सिर्फ 0.48% लॉस में ही रह गया। तो इस तरह से बड़ा मुश्किल होगा उसके लिए दोबारा जो 3% की रेंज में आना। हाँ, अगले महीने दोबारा 3% में आ गया तो हम खरीद लेंगे, ये बात भी याद रखना कि हर महीने नई कहानी माननी है। इस महीने हम दोबारा कब खरीदते हैं, जब ये 3 से 6% घाटे में आ जाता है या 9% आ जाता है या 12% आ जाता है। 3 के पहाड़े में चलना है आपको, 3 की टेबल में चलना है। लेकिन अगले महीने जब नई सीरीज शुरू हो गई, अब ये यदि दोबारा 3% लॉस में आ गया तो हम एक बार और खरीद लेंगे। पिछली सीरीज में ये 3% अगले दिन भी आ गया था, देखो जिस दिन हमने खरीदा उससे अगले दिन भी आ गया था, लेकिन चूंकि 3% की खरीदारी इस सीरीज की हो चुकी थी, सीरीज वाइज चलना है हमें, इसलिए हमने नहीं की। अब अगली सीरीज में खरीदना हमें कैश में, लेकिन डाटा हमें इसको F&O की सीरीज के अनुसार यूज़ करेंगे। हम देखते चलेंगे इसी प्रकार नोशनल बाइंग करके। और ये देखो यहाँ ये -2.53% लॉस में था, 3% से कम था, हमने नहीं खरीदा। अब ये 3% से अबव हो गया। कई बार ये आपको लक की चांस है कि आप मार्केट के एंड में जब जाते हैं ना, सारे दिन की उनकी ट्रेडिंग हो चुकी होती है, सारे दिन का वॉल्यूम जो होना होता है हो चुका होता है, गिरना होता है होता गिर चुका होता है, तो आपको 3% की जगह 5% लॉस में दिखाई है। 5% लॉस में दिखा तो ये 1425 रुपये 65 पैसे का प्राइस चल रहा था, हमने मान लिया इसको 1426 पे ही खरीद लिया। मैं इसको अगले नेक्स्ट 1 रुपीज़ के राउंड ऑफ में खरीद लेता हूँ। अब आपके कुल शेयर 29 हो गए। देखो ये मैंने फार्मूला डाला है, इसके अंदर 14 शेयर पहले से थे, 15 शेयर हमने और खरीद लिए। ये माना है कि 20,000 को डिवाइड करेंगे 1426 से और जो भी फिगर आएगी उसको नेक्स्ट राउंड ऑफ में कर लेंगे। इसमें 14 पॉइंट समथिंग I तो इसको 15 मान लिया कि हमने 15 शेयर खरीदे। तब आपके टोटल 29 शेयर हो गए और 29 शेयर हो गए। टोटल इन्वेस्टमेंट ये हो गया, फार्मूले से जोड़ दिया कि इस 21,224 पहले से थे, नया इन्वेस्टमेंट हुआ वो भी इसको फार्मूले से जोड़ रखा है। ये जो सीट है इसका लिंक मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, आप उस लिंक से इस सीट को डाउनलोड कर सकते हैं, उस लिंक से इस सीट को खोल के देख सकते हैं। अभी वीडियो में कम समझ में आ रहा हो तो बाद में और समझ सकते हैं। तो अब आपका एवरेज प्राइस ये हो गया 1469.44 हो गया और क्लोज प्राइस पे आपको लॉस चल रहा है 2.98% का। इसमें लॉस ज़्यादा नहीं होगा इस विधि में, ये भी देखो आप, क्योंकि ये नोशनल जो लॉस ज़्यादा होना होता है वो तो नोशनल बाइंग में हो चुका होता है। इसको रियल बाइंग में हम करते हैं तो पहले से ही चूंकि गिरे प्राइस पे होती है तो इतना इसके अंदर लॉस होने वाले चांस नहीं रहते। और अब अगले दिन 4% गिरा हुआ था तो दोबारा नहीं खरीदना, क्योंकि सेम सीरीज और 3% वाली बाइंग हम इस 5 वाले में कर चुके हैं। अब 6 से ऊपर गिरेगा तो हम इस सीरीज के अंदर दोबारा इसको बाइंग करेंगे। 30 दिसंबर को सीरीज खत्म हो गई, दोबारा हमें बाइंग करने की जरूरत नहीं पड़ी। और 31 दिसंबर को हम फिर से एक शेयर से चालू हुए कि इस VWAP पे एक शेयर खरीदा 1478 रुपये 42 पैसे पे, फिर एवरेज प्राइस ये आ गया। अब ये प्रॉफिट में दिखाई दे रहा है 0.07%। तो बाइंग कब करेंगे कि हम जब ये 3% से ज़्यादा लॉस में आएगा।
लेकिन हमारा भाग्य इधर आ गया कि ये 6% से ज़्यादा प्रॉफिट में आ गया। यहाँ प्रॉफिट टारगेट क्या रखना है आपको, 6% रखना है। ये जो रियल बाइंग थी, ये तो Notional बाइंग तो आपकी जो है 3.24% प्रॉफिट में दिखी 5 जनवरी 2022 को, लेकिन रियल बाइंग आपकी 6.49% प्रॉफिट में आ गई और आपने 2766 रुपये 65 पैसे का प्रॉफिट बुक कर लिया। इन्वेस्टमेंट किया था आपने 42,614 रुपये का, इस पर आपको 6.49% का प्रॉफिट मिला और आपने पूरा का पूरा प्रॉफिट आपको यहाँ बुक कर लेना है। जब भी आपकी ये रियल बाइंग 6% से अबोव प्रॉफिट में आ जाती है तब आपको पूरा का पूरा प्रॉफिट बुक करना है।
तो अब आप समझ गए हैं कि हमें इस विधि में प्रॉफिट टारगेट 6% का रखना है, 6% का प्रॉफिट टारगेट रखना है। अब आप पूछेंगे 6% क्यों, 5 क्यों नहीं, 3 क्यों नहीं, 4 क्यों नहीं, 8 क्यों नहीं? तो देखो, मैं कोई भी विधि लाता हूं तो बहुत लंबी रिसर्च करने के बाद लाता हूं। मैंने देखा है 6% प्रॉफिट टारगेट इस विधि के लिए एक्यूरेट रहता है। ज़्यादातर शेयरों में 6% का प्रॉफिट टारगेट इस विधि के लिए एक्यूरेट रहता है। और 6% कोई कम प्रॉफिट टारगेट नहीं है। 6% की क्षमता को आप कम करके मत आंकना। यदि आप 20,000 का इन्वेस्टमेंट करते हैं किसी शेयर के अंदर और इसमें आपको 6% से कंपाउंड रेट से ग्रोथ मिलती है, कंपाउंड रेट का मतलब कि 6% जो प्रॉफिट कमाया वो पहले महीने हमने 20,000 लगाए, अगले महीने जो हमने 20,000 में 6% कमाया वो हमने इसके अंदर साथ में जोड़ के लगाए। इस तरह से यदि आपको 6% से कंपाउंड रेट से ग्रोथ रेट लेते हो तो 108 महीने में कितनी अमाउंट हो जाती है इसकी, 1 करोड़ से ज़्यादा हो जाती है सिर्फ 108 महीने में। यदि 6% की हर महीने भी आप ग्रोथ रेट निकाल देते हो और कंपाउंड रिटर्न इसमें लेते हो तो 108 रेट यदि ऐसी कर दी आपने 6% की रिटर्न वाली तो आपके 20,000 के 1 करोड़ रुपए हो जाते हैं। इस गणना की एक्सेल सीट भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। ये विधि तो हालांकि 20,000 से 1 करोड़ बनाने की विधि नहीं है, ये तो मैं कह रहा हूँ नियमित मासिक आय की विधि है। जो भी प्रॉफिट हो आप निकालते रहिए, यूज करते रहिए अपने जीवन के खर्चों के लिए। आप विधि में आगे मैं और दिखाऊंगा कैसे आपको मासिक आय मिली, कितनी मिली और 19.82% मासिक आय कैसे मिली। इससे पहले मेरे जिन फॉलोअर्स ने मेरी विधियों का प्रयोग करके Zerodha के 60 डे विनर चैलेंज जीते हैं, 4 मिनट के भाग में मैं उनके विनर चैलेंज दिखा देता हूं और साथ में आपको ये बता देता हूं उन्होंने किन किन विधियों का प्रयोग किया। तो 4 मिनट का ये भाग देखोगे तो आपको एक तो पता चलेगा कि मेरी किन किन विधियों का प्रयोग करके मेरे फॉलोअर्स Zerodha का 60 डे विनर चैलेंज जीत रहे हैं। साथ में आपको ये भी कॉन्फिडेंस आएगा कि मेरी विधियां बहुत ही रिसर्च पर आधारित होती है और लोग उससे पैसा कमा रहे हैं। तो आइए 4 मिनट का भाग देख लीजिए पहले।
ये पहला सर्टिफिकेट हमें विपुल सक्सेना जी ने भेजा है, चौथी बार जीता इन्होंने। विपुल सक्सेना जी चौथी बार सर्टिफिकेट जीतने के लिए आपको बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। इन्होंने share genius swing trading method का प्रयोग किया था, जिसको यस बैंक का वैक्सीन मेथड के नाम से भी जानते हैं। मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा रहा हूँ। जितनी भी विधियाँ मैं बताऊँगा सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराया जा रहा है। अगला सर्टिफिकेट हमें प्रवीण कुमार जांगड़ा जी ने भेजा है। प्रवीण कुमार जांगड़ा जी ने छठी बार जीता है। प्रवीण कुमार जांगड़ा जी छठी बार जीतने के लिए आपको बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। इन्होंने किस विधि का प्रयोग किया उसका नाम हमें नहीं लिख करके भेजा है। अगला सर्टिफिकेट आबिद अली जी का है। आबिद अली जी ने 10वीं बार जीता है।
आबिद अली जी ने डार्वक्स बॉक्स थ्योरी विधि का प्रयोग किया, वी सिप मेथड का प्रयोग किया और पैसों का पेड़ की जो मेरी विधि मेरी ऑप्शन ट्रेडिंग हैंडबुक के अंदर बताई गई है, ऑप्शन ट्रेडिंग से पैसों का पेड़ कैसे लगाएं उस किताब में बताई गई, उस विधि का प्रयोग किया। आबिद अली जी 10वीं बार सर्टिफिकेट जीतने के लिए आपको बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये सर्टिफिकेट चंद्र प्रकाश शुक्ला जी का है, चौथी बार जीता है आपने और आपने विधि का नाम नहीं लिखा कि आपने किस विधि का प्रयोग किया है। चंद्र प्रकाश शुक्ला जी आपको बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। पंकज कुमार जी ने सर्टिफिकेट हमें भेजा है और पंकज कुमार जी ने स्विंग ट्रेडिंग विधि का प्रयोग किया। स्विंग ट्रेडिंग जो रिलायंस वाले मैंने बताया था 4 शेयर रोज खरीदने वाली विधि है, उसका प्रयोग शायद इन्होंने किया है। पंकज कुमार जी आपको बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। मानू विक्रम सिंह जी ने 7वीं बार जीता है। मानू विक्रम सिंह जी ने लिखा इन्होंने ETF में शेयर जीनियस SIP method का प्रयोग किया था, परंतु Zerodha ETF के अंदर जो प्रॉफिट होता है उसको विनर सर्टिफिकेट के अंदर काउंट नहीं करता, इसलिए साथ ही इन्होंने BLSH यानी buy low sell high method का प्रयोग किया था। Buy low sell high method से जो प्रॉफिट हुआ उसमें इनको सर्टिफिकेट मिला है। मानू विक्रम सिंह जी 7वीं बार जीतने के लिए आपको बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। विकास कुमार सोनी जी है, आपने 5वीं बार जीता है और विकास कुमार सोनी जी ने share genius swing trading method का प्रयोग किया है। विकास कुमार सोनी जी आपको बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। विजय कुमार गोहटे जी हैं, विजय कुमार गोटे जी ने दूसरी बार जीता है और विजय कुमार गोटे जी ने विधि का नाम नहीं लिखा कि इन्होंने किस विधि का प्रयोग करके सर्टिफिकेट जीता था। समीर यशवंत राव कदम जी है, समीर यशवंत राव कदम जी ने 7वीं बार जीता है और समीर यशवंत राव कदम जी ने लिखा है कि जो निफ्टी के टॉप 10 वाला मेरा वीडियो है जिसके अंदर मैंने एक सीट बनाई थी और निफ्टी के टॉप 10 वाले शेयरों में मैंने हिंदुस्तान यूनिलीवर को आइडेंटिफाइड किया था कि ये सबसे सस्ता चल रहा है, उसमें इन्होंने डार्वक्स बॉक्स थ्योरी वाली मेथड का प्रयोग किया, यानी शेयर का सिलेक्शन तो निफ्टी के टॉप 10 शेयरों में से किया, उसका ही मेरा अलग से वीडियो है, और निफ्टी के टॉप 10 शेयरों में से भी उन्होंने जिस HUL share का सिलेक्शन किया और उसमें डार्वक्स बॉक्स थ्योरी का प्रयोग करके 3 बार लगातार प्रॉफिट इन्होंने उसके अंदर कमाया है और 7वीं बार ये सर्टिफिकेट जीता है। प्रदीप कुमार शाह जी ने तीसरी बार सर्टिफिकेट जीता है। इन्होंने रिलायंस में जो स्विंग ट्रेडिंग वाला मेरा मेथड था, स्विंग ट्रेडिंग मेथड का प्रयोग करके जीता है। प्रदीप कुमार शाह जी आपको बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। शिवाजी अभिमन्यु सोनावने जी है, शिवाजी अभिमन्यु सोनावने जी ने स्मार्ट एवरेजिंग स्ट्रेटेजी का प्रयोग किया। जो स्मार्ट एवरेजिंग स्ट्रेटेजी वाला मेरा वीडियो है उसका प्रयोग करके शिवाजी अभिमन्यु सोनावने जी ने चौथी बार जीता। आपको बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। मितेश महेंद्र भाई टोपीवाला जी हैं, मितेश महेंद्र भाई टोपीवाला जी ने चौथी बार जीता है और विधि का नाम इन्होंने नहीं लिखा है कि इन्होंने किस विधि का प्रयोग किया। आशीष कुमार वाजपेयी जी का ये फायर्स का सर्टिफिकेट है। फायर्स जो है 30 दिन में चैलेंज जीतने सर्टिफिकेट देता है। आशीष कुमार वाजपेयी जी ने लिखा है कि इन्होंने ETF में स्विंग ट्रेडिंग करके ये सर्टिफिकेट जीता है।
अस्मिता पटेल जी हैं। अस्मिता पटेल जी ने तीसरी बार सर्टिफिकेट जीता है और अस्मिता पटेल जी ने buy low sell high method का प्रयोग करके सर्टिफिकेट जीता है। आप सबको बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आप भी ऐसे ही यदि सर्टिफिकेट जीतते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मेरा ईमेल आईडी प्रोवाइड कराया हुआ है, वहां से आप मुझे सर्टिफिकेट का ईमेल करा सकते हैं ताकि आने वाले वीडियोज़ में आपके सर्टिफिकेट भी दिखाए जा सकें। बहुत बहुत धन्यवाद।
और अब मैं आपको पूरी इस एक्सेल शीट को एक साथ समझा देता हूं कि कैसे इसके अंदर हमने -9.10% की जगह प्लस 19.82% रिटर्न कमाया था। तो पूरी इस एक्सेल शीट को मैं आपको एक साथ समझा देता हूं, आप मेरे साथ साथ समझते चलना, 5-6 मिनट का भाग है, बोर मत होना। और यदि समझने में कहीं भी कमी रहे तो इस एक्सेल शीट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, बाद में आप इसको डाउनलोड करके और समझ सकते हैं। वैसे तो मैंने अपनी तरफ से भरसक प्रयास किया है कि आपको विधि अच्छी तरह समझ में आ जाए, तो 5-7 मिनट का ये भाग और समझ लीजिए अच्छी तरह मेरे साथ साथ चल के, तो आपको पूरी विधि कंप्लीट समझ में आ जाएगी।
तो आपने देखा कि 5 जनवरी को प्रॉफिट बुक हमने कर लिया था, उसके बाद हम इसी विधि को फिर से आगे बढ़ाते रहेंगे। तो 5 जनवरी को प्रॉफिट बुक करने के बाद जनवरी की सीरीज में कहीं भी ये 3% से ज़्यादा लॉस में नहीं आया, लेकिन 27 जनवरी को जब एक्सपायरी वाला दिन था, एक्सपायरी वाले दिन से ये 3% से ज़्यादा लॉस में हमें दिखाई दिया। तो एक्सपायरी वाले दिन को हमने 1475 के प्राइस पे, यानी ये जो क्लोज प्राइस होता है ये आखिरी आधे घंटे के ट्रेडिंग प्राइस का एवरेज प्राइस होता है, 1474.95 था, तो मान के चलेंगे इसको हमने जो है 1475 में खरीदा। फिर से हमने 20,000 रुपये के करीब निवेश किया, 14 शेयर खरीद लिए। तो इस प्रकार से इधर तो चलेगी आपकी ये नोशनल बाइंग और इधर ये रियल बाइंग चलेगी। जब ये नोशनल बाइंग 3% से ज़्यादा लॉस में आ जाती है तो एक बार खरीदारी करनी है, और उसी सीरीज में दोबारा 6% लॉस में आ गई तो एक बार और खरीदनी है। तो यहाँ 6% लॉस में नहीं आई, लेकिन 24 फरवरी को देखो, फरवरी सीरीज में तो एक बार भी खरीदारी नहीं हुई। 27 जनवरी को फ्यूचर की एक्सपायरी थी, उस दिन हमने एक्सपायरी वाले दिन खरीदा, तो ये जनवरी सीरीज की खरीदारी कहलाई। फरवरी सीरीज में कहीं भी ये 3% ज़्यादा लॉस में नहीं आई, लेकिन जब फरवरी सीरीज की एक्सपायरी थी उस दिन ये 5% से ज़्यादा लॉस में दिखाई दी, तो उसी टाइम हमने 1420 रुपये पे एक बार और खरीद लिया, तो ये 29 शेयर हो गए, 15 शेयर हमने और खरीदे। सीटें मैंने फार्मूला लगा रखा है, 14 में 15 शेयर और जुड़ गए तो ये हो गए, और 20,000 में ये अगला निवेश जुड़ गया तो 41,000 टोटल निवेश हो गया। ये एवरेज प्राइस आ गया, ये क्लोज पे उसकी वैल्यू आ गई, प्रॉफिट लॉस आ गया। 6% से ज़्यादा प्रॉफिट होगा तो हम उसको बुक कर लेंगे। अब आप देखेंगे इस सीरीज में आप ध्यान से देखना कि 2 मार्च को, अभी मार्च की सीरीज है, देखो ये जो हमने खरीदारी की थी ये फरवरी सीरीज की एक्सपायरी वाले दिन की थी। नई सीरीज शुरू हो गई मार्च में, दोबारा नए सिरे से मार्च का जो VWAP था उस पर हमने एक शेयर खरीदा ऐसा माना। तो 2 मार्च को ये नई सीरीज में भी 3% लॉस पे आ गया, तो 1375 पे एक बार हमने खरीदारी और कर ली।
तो अब गिरते मार्केट में थोड़ी खरीदारी ज़्यादा हो जाती है, तभी मैं आपको इसमें जो परसेंटेज बताऊंगा वो कुल निवेश पे बताऊंगा। प्रॉफिट का परसेंटेज मैं आपको ऐसा नहीं है कि मतलब 41,000 रुपये बताया, 42 20,000 रुपये बताया, आपको अभी 60,000 लगे तो मैं 60,000 रुपये बताऊंगा। जो मैक्सिमम निवेश होगा उस पर मैं आपको प्रॉफिट का परसेंटेज इसमें दिखाऊंगा। जो भी मैंने आपको प्रॉफिट बताया था 19.81%, वो मैक्सिमम निवेश पे प्रॉफिट बताया है, ये बात मान के चलना, आप कम पे नहीं बताया है। तो बाकी पैसा आपका बैंक में पड़ा है। तो इस तरह से आप करते गए तो ये 44 शेयर यहाँ तक आपके पास होल्ड हो गए थे। और फिर देखो 31 मार्च को ये सीरीज समाप्त हो गई और यहाँ पर ये 4 अप्रैल 22 के दिन यहाँ तो आपको प्रॉफिट जो है 5% दिखाई दे रहा है। क्यों दिखाई दे रहा है? क्योंकि हमने फिर से एक शेयर खरीद के यहाँ से नई सीरीज चालू कर दी, लेकिन ये क्लोज प्राइस का क्या था, 1656 रुपये 80 पैसे पे क्लोज हुआ था ये। और ये क्लोज प्राइस के आधार पे गिने तो हमारा एवरेज प्राइस तो बढ़ रहा था 1422 रुपये और हमें जो है 16.50%, 6% प्रॉफिट टारगेट था, लेकिन हमें 16.50% का प्रॉफिट मिला और 10,324 रुपये 20 पैसे हमने कमाए। हमारे 62,000 के निवेश पे हमने सीधे यहाँ 10,000 रुपये कमाए। यही कमाल है इसका कि फ्यूचर एंड ऑप्शन वाले आप शेयर करते हैं तो इनमें कई बार बहुत बड़ा मूवमेंट आता है, बड़े बड़े मूवमेंट से आप पैसा एकदम से एक साथ कमा पाएंगे। आप एक बार फिर से पूरा नीचे चलिए देख लीजिए। तो अब नई सीरीज में यहाँ फिर से शेयर जो है हमने जैसे ही प्रॉफिट बुक किया उसके 2 दिन बाद ही नई सीरीज में 3% से ज़्यादा गिरावट दिखाई देने लग गई। तो वो नई सीरीज में हमने क्या किया था, 1 अप्रैल को नई सीरीज प्रारंभ हुई तो इसमें एक शेयर से वापस खरीदना चालू किया VWAP पे। ये बात मैं कई बार बता चुका हूँ, मैं आशा करता हूँ आपको अच्छी तरह समझ में आ चुकी है। और इसमें हमने लॉस देखते देखते चले तो 3% का लॉस हो गया, तो हमने फिर एक बार शेयर खरीद लिया। यहाँ जो है आपको क्लोज प्राइस के आसपास 8% का लॉस दिखा, तो ये खरीदारी कौन सी है, 6% वाली। यहाँ जो खरीदारी की वो 3% वाली थी, एक बार हो गई तो यहाँ 3% ज़्यादा लॉस दिखा तो भी हमने दोबारा नहीं खरीदा। लेकिन जब 8% से ज़्यादा लॉस दिखा तो यानी 6% से ऊपर हो गया, तो हमने एक बार फिर इसको 1396 पे खरीद लिया। फिर कई बार गिरावट भयंकर होती है, यहाँ रूस यूक्रेन युद्ध चल रहा था, गिरावट लगातार चल रही थी। अगले दिन फिर से ये 11% के लॉस में दिखा एवरेज प्राइस के। तो कभी कभी ये सीरीज में मौका मिलेगा, आप चिंता मत करना, मैं अधिकतम निवेश पे रिटर्न की गणना करूंगा, इसलिए आपको कोई टेंशन नहीं है। और आपको एक बार फिर से आपने 9% वाली खरीदारी यहाँ कर ली। देखो यहाँ 3% वाली खरीदारी हुई थी जब 3.545% गिरा हुआ था, 8.47% गिरा हुआ था तो आपकी 6% वाली खरीदारी हुई, और 11% गिरा हुआ तो आपकी 9% वाली खरीदारी हुई। तो इस तरह से हम इसको खरीदते खरीदते चलते गए। तो आप देखो मैक्सिमम निवेश कितना हुआ। यहाँ बीच में आपको याद दिला दूँ मैं, यहाँ आपके पास 60 शेयर की होल्डिंग थी, तो अगली सीरीज में फिर 3% गिरा तो हमने अगली सीरीज की खरीदारी फिर से कर ली। 6 मई को ये अगली सीरीज में 3% गिरा था तो फिर खरीदारी कर ली और 60 शेयर की आपकी होल्डिंग हो गई थी। उस दिन की बात है, ये 12 मई की बात है। 12 मई को आपको डिविडेंड मिला इस पर 630 रुपये, 930 रुपये आपको डिविडेंड मिल गया, 15 रुपये 50 पैसे प्रति शेयर यहाँ पर इसने डिविडेंड दिया था। तो 930 रुपये आपके पास डिविडेंड की इनकम भी बैठे बैठे आ गई। और अब इसको घबराने की बात नहीं है, बाउंस बैक फिर से आता है और एक बार ये खरीदारी यहाँ पे फिर हो गई अगली सीरीज में, जून के अंदर 3% गिरा हुआ था तो 1327 रुपये पे हो गई, आपके पास 76 शेयर हो गए, टोटल आपका निवेश हो गया 1,04,643 रुपये। तो इस विधि में ध्यान रखना है आपको, यदि आपके पास 1,05,000 रुपये तो आपको एक शेयर खरीद के चलना है, 2,10,000 रुपये तो आपको दो शेयरों में इस विधि का प्रयोग करना है यदि आप 20,000 का निवेश एक बार में करते हैं तो, और 3,15,000 है तो आपको 3 शेयर चूज करने हैं। आपके अमाउंट इसी तरह से, आपके पास कितनी अमाउंट है, 10 लाख से अधिक अमाउंट है तो आप 10 के 10 शेयरों में यूज कर सकते हैं। और अब आप कहोगे मेरे पास तो 20 लाख है, तो 20 लाख है तो आप फिर 20,000 की जगह एक बार में 40,000 का निवेश करो, पूरे 10 शेयर चूज करो। तो इस प्रकार से आपको चलना है। ये मैक्सिमम अमाउंट है 1,04,643 रुपये हमारे पास मैक्सिमम गई, इसमें ज़्यादा एवरेजिंग करने की जरूरत नहीं पड़ती। अधिक से अधिक ये 5 बार एवरेज हुआ इस मेथड के अंदर। हो सकता है आप किसी किसी शेयर में आपको 6 बार भी करना पड़ जाए, लेकिन फिर वो एवरेज हो जाएगा आपके पास अमाउंट जो होगी ना, किसी में आपको 2 बार ही एवरेज करना पड़ेगा, किसी में 3 बार करना पड़ेगा। तो ये आपके इसके बाद जब ये प्रॉफिट में आया तो एक साथ यहाँ 6% प्रॉफिट में आ गया। 8 अगस्त को ये आपके 5 अगस्त को ये नहीं 8 अगस्त को ये आपके 6% से ज़्यादा प्रॉफिट में आ गया और आपने 6,472 रुपये 80 पैसे का प्रॉफिट एक साथ इस पर कमाया। 1,04,640 का निवेश था और आपने 6,472 रुपये 80 पैसे का प्रॉफिट इसमें एक साथ कमा लिया। तो फिर से आगे हमने इसी प्रकार शुरू कर दिया और उसके बाद तो क्या हुआ, हमारे पास ये अनरियलाइज प्रॉफिट बचा है कि अभी 21 अक्टूबर तक को आ गया हूँ मैं, 21 अक्टूबर 2022 तक। अब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 23 अक्टूबर को जब मार्केट बंद है। तो ये 611 रुपये 40 पैसे आप अनरियलाइज प्रॉफिट मान सकते हैं कि अभी भी आपका 41,000 का निवेश और अनरियलाइज प्रॉफिट आपका 611 40 पैसे है। तो इसकी हम गणना नहीं कर रहे हैं अनरियलाइज प्रॉफिट की, हम मान के चल रहे हैं कि हमें नहीं हुआ। और टोटल रियल बुक प्रॉफिट हमारा कितना था वो हमने देखा, 19,563 रुपये 65 पैसे का रियल प्रॉफिट हमारा टोटल बुक हो चुका है। 930 रुपये का हमें डिविडेंड मिल चुका है। 250 रुपये का सेविंग अकाउंट इंटरेस्ट मान लो, क्योंकि जो पैसा आपका यूज नहीं हुआ 1,04,000 तो एक बार ही यूज हुआ पूरे साल में, बाकी तो कभी 20,000 गए, कभी 40,000 गए, बाकी पैसा आपके सेविंग अकाउंट में पड़ा था। तो सेविंग अकाउंट में पड़ा हुआ पैसा आपका दुश्मन नहीं है, वो आपका मित्र है। ये बात हमेशा याद रखो। उसको आप अपना दुश्मन मानते हो तभी प्रॉब्लम होती है। सेविंग अकाउंट में पड़ा पैसा आपका दुश्मन नहीं, आपका मित्र है, क्योंकि इसमें गिरावट में आपको खरीदारी का अवसर मिलता है। 250 रुपये आप मान लो कि आपको ये ब्याज मिला, टोटल आपने 20,743 रुपये कमाए। अधिकतम इन्वेस्टमेंट आपका 1,04,673 रुपये हुआ था, तो 19.82% का रिटर्न आपको मिला, 19.82% का रिटर्न आपको इस मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट पे मान रहा हूँ मैं साल भर में मिला।
तो मैं आशा करता हूं आपको मेरा आज का वीडियो अवश्य पसंद आया होगा। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जाकर के अवश्य अवगत कराइएगा मुझे अपनी राय से, और मैं सभी कमेंटों को पढ़ने का और उनका जवाब देने का भरसक प्रयास करता हूं। फिर भी क्या है कि बहुत ज़्यादा फॉलोअर है, 2 लाख के करीब अपने फॉलोअर पूरे होने जा रहे हैं, तो उसमें यदि आपको जवाब नहीं मिले तो आप निराश मत होइएगा, लेकिन मैं मेरी तरफ से पूरी कोशिश करता हूँ अधिकतम कमेंटों का जवाब दे सकूँ। मुझे फॉलोअर्स लगातार ये बात पूछ रहे हैं कि आपका कोई पेड कोर्स है क्या, आप कोई पेड क्लास चलाते हैं क्या, फेस टू फेस मीटिंग करके हमें ट्रेनिंग दो। तो देखो, मेरा कोई पेड कोर्स नहीं है। मैंने शेयर बाज़ार पे 7 किताबें लिखी है और उन किताबों का हिंदी, अंग्रेजी, गुजराती और मराठी भाषाओं में अभी तक अनुवाद हुआ है, ट्रांसलेशन हुआ है। हालांकि गुजराती और मराठी में पूरी किताबें सातों के सातों उपलब्ध नहीं है, पर हिंदी इंग्लिश में सातों किताबों का अनुवाद अभी तक हुआ है। तो वो सब किताबें आप प्रिंट वर्जन के रूप में भी पढ़ सकते हैं, किंडले पर ई बुक के रूप में पढ़ सकते हैं और Pocket FM पर ऑडियो बुक के रूप में उनको सुन सकते हैं। तो इन सब का लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा रहा हूं, आप डिस्क्रिप्शन में जाके बाद में लिंक चेक कर लीजिएगा और वीडियो कैसा लगा कमेंट में अवगत कराइएगा। आप सबको दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। नमस्कार। आज रे आनंद भयो मारा सदगुरु आया पामणा। देखो।
डिस्क्लेमर, शेयर बाजार में निवेश बाजार के जोखिम के अधीन है। यद्यपि मैं Mahesh Chander Kaushik सेबी से पंजीकृत रिसर्च एनालिस्ट हूं तथा मेरी तरफ से बेस्ट जानकारी प्रोवाइड करने का पूरा प्रयास करता हूं, पर शेयर मार्केट में कोई भी ट्रेडिंग या निवेश का सिस्टम 100% परफेक्ट नहीं होता। अतः इस वीडियो में दिखाई गई जानकारी से आपको शेयर बाजार में 100% लाभ ही होगा इसकी कोई गारंटी नहीं है, आपको इससे नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। अतः इस वीडियो में दिखाई गई जानकारी को सिर्फ एजुकेशनल पर्पज के लिए समझा जावे तथा इसमें बताई गई जानकारी का उपयोग स्वयं विवेक से करें। मैं इस वीडियो का